Hello guys and welcome to my YouTube channel technical Uttar Pradesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने realme C11, चाहे आपका realme C11 2021 का फ़ोन है, दोनों में आप इन डिस्प्ले fingerprint lock कैसे लगाएंगे। अपने फ़ोन को लॉक करेंगे, उसके बाद आप अपने डिस्प्ले पर अपना फिंगर लगा के अपने फ़ोन को ओपन कर सकते हैं। आपके अलावा आपके फ़ोन को कोई भी ओपन नहीं कर सकता है। तो गाइस इसको जानने के लिए आपको वीडियो को एंड तक बने रहना, तभी आप लोगों को समझ में आएगा क्या ट्रिक हमने यूज़ की है, कैसे क्या करना है, सब कुछ आप लोगों को इस छोटे से वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले अगर आपके फ़ोन में कोई भी लॉक लगा है उसको हटा लीजिए, फिंगरप्रिंट हो, फेस पासवर्ड हो या पैटर्न लॉक हो, कोई भी लॉक हो आप उसको हटा लीजिए। इसके बाद सिंपली आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को जैसे ओपन करते थे यहाँ पे आपको सर्च करना है touch lock screen. Touch lock screen जैसे आप लोग सर्च करेंगे ढेर सारे एप्लीकेशन दिखाई देंगे। तो यहाँ पे ए वाला एप्लीकेशन आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है और जैसे इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे तुरंत आप इस एप्लीकेशन को ओपन करिए। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे अलाउ का ऑप्शन दिखाई देगा, तो परमिशन मांग रहा है, हम सिंपली परमिशन दे देते हैं, अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं और जो भी परमिशन आप लोगों से मांगी जाती है यहाँ पे आप लोगों को दे देनी है। इसके बाद आप लोगों को स्टार्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना। हो सकता है आपके फ़ोन में और ज़्यादा परमिशन मांगे। इसके बाद आप लोगों को वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। वॉलपेपर के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ढेर सारे वॉलपेपर आप लोगों को दिखाई देंगे। तो यहाँ से आप लोगों को किसी एक वॉलपेपर पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आप लोगों से पूछा जाता है किस स्थान पे आप लोग अपना डिस्प्ले fingerprint lock लगाना चाहते हैं, तो उसी स्थान पे आप लोगों को चार बार टैप करना होगा। जैसे कि मैं एग्जाम्पल के लिए अगर दिखा दूँ, यहाँ पे पूरे डिस्प्ले में कहीं भी आप लोग लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ वन टू थ्री फोर, यहाँ पे चार बार हमने टैप किया उसी स्थान पर आपको नेक्स्ट कर देना है। फिर कन्फर्म करने के लिए कहा जाता है उसी स्थान पर चार बार आपको टैप करना है। जैसे ही आप लोग टैप करते हैं तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे सेट न्यू पिन के लिए कह रहा है, तो हम यहाँ से पिन बना लेते हैं, कोई भी पिन बना लीजिए। इसके बाद कंफर्म कर देंगे, कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे कुछ भी आंसर उसका टाइप कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को ढेर सारी थीम दिखाई देंगी, तो कोई भी एक थीम सेलेक्ट कर लीजिए, यानी कि जब आप अपना फ़ोन अनलॉक करना चाहेंगे तो यही थीम आप लोगों को आपके डिस्प्ले पर शो होगी। तो चलिए हम यहाँ से कोई भी एक थीम सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद फाइनली हम इस एप्लीकेशन को कट कर देते हैं और अपने फ़ोन को फाइनली करते हैं लॉक। और लॉक करने के बाद जैसे हम अनलॉक करना चाहते हैं यहाँ से हम स्लाइड करते हैं, तुरंत आप लोग देखेंगे यहाँ पे आप लोगों से आपका फिंगरप्रिंट मांगा जाता है। तो किसी भी स्थान पे आप लोग अगर टच करेंगे तो यहाँ पे आपका फ़ोन ओपन नहीं होगा। चलिए मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा दूँ, मैं सेम उसी स्थान पे नहीं टैप करूँगा बल्कि दूसरे जगह पे टच करूँगा। यहाँ पे ये ओपन ही नहीं हुआ और सिंगल टैप करने से जो है आपका फ़ोन ओपन ही भी नहीं होगा, आपको उसी स्थान पे जो है डबल टैप करना होगा जिस स्थान पे आपने अपना फिंगर लगाया हुआ था। यहाँ आप देख सकते हैं दूसरे स्थान पे हमने जो क्लिक किया, यहाँ पे थ्री टाइम जो हमने इंटर किया इसलिए रॉन्ग किया और यहाँ पे सेकेंड चलने लगा। अब इसके बाद मैं यहाँ से जहाँ पे लगाया था सेम उसी जगह पे डबल टैप करूँगा, तुरंत हमारा फ़ोन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।